YouTube का test and compare feature finally सभी creators को मिल गया है और मेरे दोनों चैनल्स पर आ चुका है। और अगर आपको अभी तक नहीं मिला है तो कुछ दिन वेट कर लीजिए, आपको मिल जाएगा। तो पहले मैं शॉर्ट में बता दूं कि ये test and compare feature है क्या, और उसके बाद मैं अपने चैनल पर दिखाऊंगा कि इसे इस्तेमाल किस तरह से करते हैं और इसका रिज़ल्ट वगैरह क्या होता है। तो test and compare feature YouTube का ऐसा फीचर है जहां पर हम लोग अपने एक वीडियो के लिए अपटू तीन thumbnail हम लोग अपलोड कर सकते हैं और उसको YouTube रन करेगा और ये test करके हमें बताएगा कि इन तीनों thumbnails में से सबसे ज़्यादा watch time किस thumbnail के थ्रू आया है और कौन सा thumbnail इसमें से विनर है। तो जब हम लोग अपना वीडियो अपलोड करेंगे और साथ में तीन thumbnail upload करेंगे तो वो तीनों thumbnail जो है वो अलग-अलग ऑडियंस को अलग-अलग दिखाए जाएंगे और इन तीनों thumbnails में से सबसे ज़्यादा watch time जिस thumbnail के थ्रू आएगा वो thumbnail विनर होगा। यहाँ पर क्लिक थ्रू रेट नहीं है, यहाँ पर watch time है। अब यहाँ पर ये ज़रूरी नहीं है कि आपको तीनों thumbnail upload करना ही है, आप दो thumbnail upload करके भी ये test रन कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्लिक थ्रू रेट की जगह watch time इसलिए रखा गया है क्योंकि क्लिक थ्रू रेट तो आप इस तरह से भी बढ़ा सकते हैं कि आपको एक क्लिक बेट thumbnail डाल देंगे, लेकिन जब watch time की बात आती है तो फिर वहाँ पर वही thumbnail ज़्यादा watch time ला पाएगा जो कि वीडियो को सबसे ज़्यादा सही तरीके से दिखा रहा होगा। मतलब कि जिस thumbnail को देखने के बाद और वीडियो को देखने के बाद सबसे ज़्यादा ऑडियंस जो है वो सेटिस्फाइड रहेगा, मतलब कि वही thumbnail विनर होगा। अब यहाँ पर YouTube ने ऐसा भी कहा है कि ज़रूरी नहीं है कि आपका जो test पूरा रन होगा उसके बाद कोई विनर बने ही। ऐसा भी हो सकता है कि कोई भी thumbnail विनर ना हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि बहुत ही क्लोज कंपटीशन हो और वहाँ पर YouTube आपको एक प्रेफर्ड thumbnail दे दे कि हाँ ये वाला लगाया जा सकता है, लेकिन वहाँ पर कोई भी साफ तौर पर विनर नहीं होगा। तो अब मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और दिखाता हूँ कि इसे इस्तेमाल किस तरह से करते हैं। और यहाँ पर आ चुके हैं हम लोग मेरे लैपटॉप स्क्रीन पर और यहाँ पर मैंने अपना वाई टी स्टूडियो ओपन कर लिया है। और सबसे पहले अगर हम लोग test and compare के एलिजिबिलिटी की बात करें तो उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर सेटिंग्स में जाऊँगा, सेटिंग्स में चैनल पर जाऊँगा और यहाँ पर फीचर एलिजिबिलिटी है और यहाँ पर ये है एडवांस्ड फीचर्स, तो ये आपका इनेबल्ड होना चाहिए। अगर आपके चैनल पर ये इनेबल्ड नहीं है तो फिर आपको ये फीचर नहीं मिलेगा test and compare वाला। इसको जब यहाँ पर मैं एक्सपेंड करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं test and compare different thumbnails, तो यहाँ पर एडवांस्ड फीचर के अंदर हमें ये फीचर जो है मिलता है। तो अगर आपका ये इनेबल्ड नहीं है तो आप लोग अपने चैनल पर ये चीज़ ज़रूर चेक कर लीजिए और ये आपका इनेबल्ड होना चाहिए। और यहाँ आ चुके हैं हम लोग कंटेंट्स वाले सेक्शन में, तो यहाँ पर जो पहले से वीडियोस अपलोड किए हुए हैं वहाँ पर भी ये फीचर आ चुका है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि जो नए वीडियोस अपलोड होंगे सिर्फ उन्हीं पर ये ऑप्शन मिलेगा, जो आपके चैनल पर पहले से वीडियोस अपलोडेड हैं उन पर भी ये ऑप्शन आ चुका है। तो जैसे अगर मैं अपना पुराना कोई भी वीडियो ओपन कर लूँ, जैसे ये वीडियो अगर मैं इसके एडिट वाले सेक्शन में डिटेल्स में जाऊँ तो यहाँ पर ये मेरा thumbnail अपलोडेड है और यहाँ पर जब मैं क्लिक करूँगा थ्री डॉट्स पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं test and compare. तो यहाँ अगर मैं test and compare पर क्लिक करता हूँ तो ये thumbnail एक जो है वो पहले से अपलोड किया हुआ है और यहाँ पर मुझे दो और thumbnails upload करने का ऑप्शन मिल रहा है। अब यहाँ पर जो पहले से अपलोडेड thumbnail है इसको भी मैं चाहूँ तो या तो चेंज कर सकता हूँ, डाउनलोड कर सकता हूँ, तो ये चीज़ भी मैं चेंज कर सकता हूँ।
उसके अलावा यहाँ पर मैं दो और thumbnails upload कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि तीनों thumbnails upload हो, ऐसा भी मैं कर सकता हूँ कि सिर्फ मैं एक एक्स्ट्रा thumbnail upload करूँ और दो thumbnails के साथ ही test को रन करूँ, तो ये चीज़ भी किया जा सकता है। जैसे अगर यहाँ पर आप देखेंगे ये क्रिएटर बर्नआउट वाला जो वीडियो है, यहाँ पर मैंने दो thumbnails upload किए हैं, तो यहाँ पर आपको हाफ में अलग thumbnail और हाफ में अलग thumbnail देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर मैंने जो दो thumbnails upload किए हैं, यहाँ पर ये दोनों शो कर रहा है मुझे क्रिएटर स्टूडियो में। और इसके डिटेल्स वाले सेक्शन में अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों thumbnails है और नीचे में रनिंग लिखा हुआ है, मतलब कि ये test जो है वो रन हो रहा है। आइडियली ये दो वीक का test रन होता है और दो वीक बाद ये मुझे रिज़ल्ट देगा। तो इस तरह से ये रन हो रहा है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अगर आपके चैनल पर व्यूज़ कम है, जैसे कि अभी मेरे चैनल पर बहुत ही कम व्यूज़ हैं, तो ऐसे केसेस में ये हो सकता है ये रिज़ल्ट ना भी दे। तो यहाँ पर मुझे, जब मैं यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे व्यू test रिपोर्ट का ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर अभी कोई भी रिपोर्ट नहीं है, और वो इसलिए क्योंकि इस पर व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, अभी इस पर रुके हुए हैं व्यूज़। और यहाँ पर आप देख सकते हैं watch time शेयर लिखा हुआ है। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया था कि यहाँ पर watch time की बात हो रही है, क्लिक थ्रू रेट की बात नहीं हो रही है। तो जैसे ही अगर इस पर व्यूज़ बहुत ज़्यादा आने लगे तो यहाँ पर मुझे परसेंटेज शेयर में दिखेगा कि किस thumbnail के थ्रू कितना परसेंट watch time आया है। और यहाँ पर मैं चाहूँ तो अभी भी स्टॉप test कर सकता हूँ, तो आप चाहें तो बीच में भी स्टॉप test कर सकते हैं ये पूरा कंप्लीट होने के पहले। तो ये पूरा दो वीक का ये चल रहा है, जैसे अभी इसमें फाइव डेज़ लेफ्ट हैं। तो यहाँ पर मैं चाहूँ तो इस test को बीच में भी स्टॉप कर सकता हूँ और फिर से दोबारा एक नया test रन कर सकता हूँ। तो आपके पास ये ऑप्शन भी है। और जब भी आपका test कंप्लीट हो जाएगा तो YouTube जिस भी thumbnail के थ्रू सबसे ज़्यादा watch time आया है वो वाला thumbnail आपके वीडियोस पर सेट कर देगा और वही thumbnail सारे ऑडियंस को दिखाने लगेगा। लेकिन अगर आप चाहें तो अपनी तरफ से भी मैनुअली उस thumbnail को चेंज कर सकते हैं, तो ये ऑप्शन आपके पास है। तो ऐसा नहीं है कि YouTube ने जो डिसाइड कर दिया thumbnail वही thumbnail आपके वीडियो पर रहेगा, ऐसा नहीं है। आप चाहें तो अपनी तरफ से भी उसे चेंज कर सकते हैं और चाहें तो कोई भी एक पर्टिकुलर सिंगल thumbnail जो है वो रख सकते हैं। तो ये था YouTube का test and compare feature. उम्मीद करता हूँ आपके चैनल पर भी आ गया होगा, और अगर नहीं आया है तो कुछ दिन में आ ही जाएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक आप लोग इस वीडियो को देखिए।